हेलो एवरीवन, आज का ये लुक देख के आप सब डरना मत। तो ये है मेरा चिड़िया का घोंसला और कोकोनट का झाड़। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। आपकी मनपसंद का ऑयल ले सकते हो आप, या फिर क्रीम ले सकते हो, क्योंकि मैं you know oil बहुत पसंद करती हूँ, कोकोनट ऑयल। मैं यहाँ पे वॉइस ओवर करी, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो रहा है बाहर, तो अब मैं इससे मसाज करूँगी क्योंकि विंटर में बहुत ज़्यादा ना डेड सेल हो जाता है और निकाल देता है। कोकोनट ऑयल बहुत अच्छा होता है, जो डेड सेल रिमूव करने में आपका हेल्प करता है आपके स्किन का। ये अच्छी तरह से मैं अपने हाथों को पहले सॉफ्ट कर लेती हूँ। एक दिन मैं आपको फिंगर मसाज भी बताऊँगी, पाम मसाज, उसका भी मैं वीडियो बहुत जल्द अपलोड करूँगी। पाम मसाज बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, you know ये पूरा हमारे बॉडी से कनेक्टेड होते हैं। हमारा पाम जो है, पाम जो फिंगर के टिप्स होते हैं पर सारे पूरा कनेक्टेड होते हैं। इसके बारे में बहुत लंबा चौड़ा भाषण मैं एक दिन देने वाली हूँ। <laughs> तो यहाँ पे अच्छी तरह से मैंने सॉफ्ट करने के बाद में फिर मैं मसाज स्टार्ट करूँ, क्योंकि हम किचन में काम करते हैं तो हमारा पूरा हाथ you know थोड़ा रफ सा हो जाता है, तो हम फेस पे करेंगे तो थोड़ा you know uncomfort लगेगा। तो अच्छी तरह से इसे सॉफ्ट कर लेते हैं और इसको पहले हीट जनरेट कर लेती हूँ मैं इसमें। और यहाँ पे काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को। अब मैं मसाज स्टार्ट करती हूँ। पहले मैं ऑयल अप्लाई कर रही हूँ। पहले एप्लीकेशन करेंगे हल्के हाथों से, बहुत ही हल्के हाथों से। आप जब भी फेस पे कुछ करते हो ना, बहुत हल्के हाथों से करना, क्योंकि हमारा फेस बहुत डेलिकेट होता है और एक बार मार्क आ गए तो हटना बहुत मुश्किल है। मेरे फेस पे भी थोड़े बहुत मार्क ज़रूर हैं, बहुत वो you know पहले के जो मार्क रह गए हैं वो अभी लाइट हो रहे हैं आस्ते आस्ते, पर बहुत हद से ज़्यादा मतलब लाइट हो चुके हैं, क्योंकि मेरे पास पहले पिंपल भी बहुत होते थे तो वो मार्क्स भी काफ़ी थे, तो काफ़ी लाइट हो गए हैं। और बहुत ज़्यादा स्किन केयर रूटीन मैं आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ। पहले मैं अच्छी तरह से ऑयल अप्लाई कर रही हूँ कानों पे, कानों के पीछे, सब जगह। ये अपने कानों के पीछे अच्छी तरह से ऐसे तेल को लगा लो, नेक पे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लो। पहले कभी भी आप मसाज कर रहे हो ना फेस, तो पहले फेस पे क्रीम या ऑयल लगा रहे हो तो पहले उसको स्प्रेड कर लेना अच्छी तरह से। ऐसे नहीं कोई किसी किसी को मैंने देखा एकदम डायरेक्ट लेके मसाज शुरू कर देते हैं। तो पहले अपने स्किन को यूज़ टू होने दो अपने हाथों को, हाथों से। उसके बाद में हम हीट जनरेट करती हूँ मैं इधर यहाँ पे अच्छी तरह से एनर्जी जनरेट कर रही हूँ मैं, ताकि मेरे फेस पे मैजिक हो जाए। ये देखो अच्छी तरह से मैं इसको लगा लेती हूँ। ये जो मैजिक जो मैंने बनाया है, अब मैं इसे स्प्रेड कर रही हूँ पूरे फेस पे और सोच रही हूँ कि मेरा स्किन बहुत अच्छा हो जाए। मैं मसाज कर रही हूँ, मेरा स्किन बहुत अच्छा हो जाए। तो यहाँ पे हम फोर हेड से स्टार्ट करते हैं सर्कुलर मोशन में, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज करना है। बट ये ध्यान रहे कि आपको स्किन बहुत ही लाइट हाथों से करना है, टाइम देते हुए। ऐसा नहीं कि अभी जल्दी ले और कुछ काम करना है चलो मैं जल्दी ले करती हूँ, ऐसा नहीं। अब मैं आंखों के ऊपर कर रही हूँ हल्के हाथों से क्लॉकवाइज अब मैं अंडर आई कर रही हूँ। ये जो लाइंस होती हैं ऐसे करने से इरेज होती है, बट जितना लाइट हाथों से करोगे तो इरेज होगी। ज़्यादा टफ हाथों से करोगे या फिर you know heavy हाथों से करोगे तो क्या होगा कि लाइन जाने की जगह और आ जाएगी रिंकल्स आपके। ये एज पे करना बहुत ज़रूरी होता है, यहीं से हमारी रिंकल्स स्टार्ट होते हैं। तो मैं एज पे कर रही हूँ अभी, दोनों एजेस पे आप ऐसे भी कर सकते हो इसको, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। अब मैं चीक बोन पे कर रही हूँ, नाक के ऊपर भी आप कर सकते हो, नाक के टिप्स पे कर सकते हो, नोज़ के टिप्स पे। बहुत ही you know फ़र्क पड़ता है, आप ऐसे ये सब चीज़ें करते रहोगे, बट जितना जेंटली करोगे उतना बेटर है। बहुत ही फ़र्क पड़ता है। मैं तो देखा ये सब चीज़ करते रहना चाहिए, हफ्ते में एक बार कर लो। यहाँ पे भी हमें रिंकल्स होने के चांसेस है क्योंकि लाफिंग लाइन बहुत लोगों को आ जाती है ड्राई स्किन वालों को, तो इसको भी आप कर सकते हो। चिन के नीचे सब जगह फेस में जहाँ जहाँ मैं कर रही हूँ वहाँ पे आप देख के ऐसा कर सकते हो। अब ये तो सब बेसिक चीज़ें तो सभी को आता होगा, ये मेरे को पता है, बट मैं अपनी रूटीन शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ में। जितना हो सके फेस को लिफ्ट करके मसाज करने की कोशिश करो, लिफ्ट मतलब कि ऊपर की तरफ को, अपवर्ड मोशन, अपवर्ड उसमें करना है। ये लाइन इरेज करने का बहुत अच्छा तरीका है लाफिंग लाइन। चिन के नीचे फिर से, फिर ऐसे आप 10-15 मिनट देते हुए इसको अच्छी तरह से करो। नेक के नेक के ऊपर ऐसे लिफ्ट करके करने हैं, साइड में भी, दोनों साइड्स में हम ऐसे करके इसको लिफ्ट करेंगे। इधर यहाँ पे ऊपर भी आ जाते हैं तो ऐसे लिफ्ट कर देना ऐसे। बट हफ्ते में एक या दो बार आप कर सकते हो इसे। और विंटर में तो करना ही चाहिए, डेड सेल निकालते। देखो मैं इसे लॉक कर रही हूँ दबाते हुए ऊपर ऐसे हल्के हाथों से, बट मैं प्रेस कर रही हूँ यहाँ पे। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी आप लोगों को, बहुत सिंपल चीज़ें रहेंगी मेरी। यहाँ पे देखो फोर हेड पे लाइंस हो जाती है ना, उसके लिए बहुत अच्छा है। और हम सबको ज़्यादातर फोर हेड पे पिगमेंटेशन बहुत आती है क्योंकि हम ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रेस को दे देते हैं पूरा एकदम दबाते हुए, कुछ भी होता था पहले फोर हेड को ही हम स्क्वीज़ करते हैं। मैं अंडर आई भी काफ़ी लोगों को you know यहाँ पे डार्क सर्कल हो जाता है, मुझे भी है थोड़ा बहुत, ये स्ट्रेस के कारण ही आता है। तो इसको मैं इसके बारे में ये ये टिप्स हल्के हाथों से करना, जो आपके सबसे लाइट फिंगर है ना उससे करना है इसे। आंखों पे खीरा लगा सकते हैं, डार्क सर्कल के लिए बहुत अच्छा है, बट मुझे तो साइनस है तो मैं खीरा नहीं लगाती हूँ, जुकाम हो जाता है मुझे। चिन के इधर भी यहाँ पे हल्का हल्का मसाज करो, बहुत रिलैक्स मिलता है you know, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, आप करके देखो एक बार you know, बहुत रिलैक्स, सेल्फ पैम्परिंग बोलते हैं इसे। <laughs> यहाँ पे भी लाइन आ जाती है, उसके लिए लाइन को इरेज करने के लिए ये वाली अपवर्ड में बहुत अच्छा, डबल चिन वालों के लिए ये है टैपिंग, जिनका डबल चिन होता है ना उसको टैपिंग करना बहुत ज़रूरी होता है और उससे ये डबल चिन बहुत जल्दी जाता है। और यहाँ पे हम चलो अब मसाज हो गई है, अब इसे हम हल्का हल्का टैपिंग कर लेते हैं और भी हमारा ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हो।
ये अपर लिप लोअर लिप को आप ऐसे करके मसाज कर सकते हो। अपर लिप को बहुत ज़रूरी है ना मसाज करना। इसके बारे में मैं आपको बात बताऊंगी कि कैसे क्यों करना होता है, बहुत ज़रूरी। <laughs> अभी तो मैं सिर्फ रिलैक्स मसाज मसाज बता रही हूँ, हल्की सी ऐसी बहुत ही लाइट। चलो मैं पूरे फेस को मैं लॉक कर रही हूँ। यहाँ पे मेरा हो गया है। अब मैं नहाती हूँ गर्म गर्म पानी से जाके, और आप लोग भी ट्राई करके बताना मुझे। Bye, I love you all.